हे दोस्तों नमस्कार, एक बार फिर से स्वागत है आपके अपने YouTube channel Dev gk tricks में। तो दोस्तों हम यहाँ पर मॉडल पेपर सॉल्व करने वाले हैं। चलिए जय हिंद सभी को, जय हिंद सभी को, जय हिंद। चलिए आवाज़ मिल पा रही है सभी को? चलिए आवाज़ मिल पा रही है, चलिए रेडी। चलिए थम्स अप कर दीजिए, थोड़ा सा स्माइल भी कर दिया करें जैसे आप लोग जुड़ते हैं, ठीक है, और लाइक शेयर की संख्या भी बराबर कर दिया करें। चलिए स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन आपके सामने दिया गया है, कह रहा है मौर्य राजवंश की स्थापना मगध में हुई थी जो वर्तमान में के नाम से जाना जाता है। तो चलिए बताइएगा कि मौर्य साम्राज्य या मौर्य राजवंश की स्थापना मगध में हुई थी जो वर्तमान में किस नाम से जानते हैं भाई? यहाँ पर देखिए आपका बिहार, यहाँ पर ऑप्शन क्या बनेगा, यहाँ पर सी नंबर है राइट हो जाएगा। आप लोगों को हमने हिंदी में भी पढ़ाया था कि बिहार में जो आपकी बोली होती है वो आपकी पटना में कौन, मगधी होती है। तो यहाँ पर ऑप्शन जो बनेगा यहाँ पर सी नंबर है राइट हो जाएगा। क्लियर है। आगे बढ़िए, क्वेश्चन दिया है कि उस ब्रिटिश गवर्नर जनरल का नाम बताएँ जिन्होंने भारत में रेलवे का शुभारंभ किया था। चलिए यहाँ पर आंसर देना है कि उस ब्रिटिश गवर्नर जनरल का नाम बताएँ जिन्होंने भारत में रेलवे का शुभारंभ किया। टू को ऑप्शन बताइएगा। तो देखो भाई यहाँ पर जो लॉर्ड डलहौजी है, कौन है? लॉर्ड डलहौजी भारत में रेलवे को शुभारंभ किया था। और इसके अतिरिक्त देखा जाए इन्होंने डाक व्यवस्था भी चलाई थी, है ना। और एक सबसे खतरनाक नीति थी आपकी हड़प नीति, जो कि यहाँ पर वो नीति इनके लिए सबसे खतरनाक साबित हुई। तो यहाँ पर आंसर आपका डी नंबर है राइट हो जाएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन दिया गया है तीसरी बौद्ध परिषद किस शहर में आयोजित की गई थी? गौतम बुद्ध से एक क्वेश्चन हंड्रेड परसेंट बनेगा, याद रखिएगा। गौतम बुद्ध से एक क्वेश्चन आना ही आना है, अनिवार्य है बिल्कुल तरीके से, ठीक है। तो तीसरी बौद्ध परिषद किस शहर में आयोजित की गई थी? थ्री नंबर में, तो ऑप्शन बी हो जाएगा आपके पाटलिपुत्र में दोस्तों। कहां पर आपके पाटलिपुत्र में की गई थी, जो कि अशोक के संरक्षण में आपकी हुई थी। तो यहां पर ऑप्शन बी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए आपसे दिया गया है कि अकबर के दरबार में मुख्य चित्रकार कौन थे? ये क्वेश्चन आपको स्टैटिक जीके में अर्थात जो स्पेशल डोज देते हैं वहां पर ये सभी क्वेश्चन मिलेंगे, याद रखिएगा। तो आप लोग स्पेशल डोज वाली जो क्लास होती है उसको जरूर देखिएगा। तो कह रहा है निम्नलिखित में से अकबर के दरबार में मुख्य चित्रकार कौन था? तो यहाँ पर देखिए फोर का जो ऑप्शन बनेगा, यहाँ पर जो दसवंत आ रहा है, जिसका भी ऑप्शन बिल्कुल सही जवाब आ रहा है, दसवंत इसका आंसर राइट हो जाएगा। इसके अतिरिक्त एक और भी महत्वपूर्ण कलाकार था बसावन। कौन? बसावन भी याद रखिएगा, बसावन जो आपका है ये भी बहुत कलाकार व्यक्ति था, है ना। तो यहाँ पर ऑप्शन हो जाएगा आपका सी नंबर। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन आपसे अगला पूछा गया है, कह रहा है कि छठी शताब्दी ईस्वी पूर्व के दौरान मथुरा के आसपास के क्षेत्रों को कहा जाता था। चलिए जवाब दीजिएगा कि जो आपका छठी ईस्वी पूर्व के दौरान जो मथुरा का क्षेत्र है तो इसके आसपास के क्षेत्रों को कहते थे, यहाँ पर सूरसेन कहते थे। हिंदी में हमने कई जगह आपको पढ़ाया भी है। तो यहाँ पर सौरसेन या भ्रंश जो आपकी आई है, कहीं ना कहीं सूरसेन जो आपके राजा थे इन्हीं जनपद से अर्थात यहीं से निकल कर आए हैं। तो ऑप्शन क्या हो जाएगा आपका सी नंबर राइट हो जाएगा। चलिए आगे बढ़िए, क्वेश्चन आपसे अगला पूछा गया है, यहाँ पर दिया गया है वर्ष उन्नीस सौ चार में किसने क्रांतिकारियों की गोपनीय समिति के रूप में अभिनव भारत का आयोजन किया था?
चलिए दोस्तों बताइए, और अच्छा क्वेश्चन आपका दिया है, याद रखिएगा कि अभिनव भारत का जो आयोजन किया था वो किसने किया था? वीडी सावरकर, बिल्कुल सही जवाब आया है। यहाँ पर आंसर आपका हो जाएगा वीडी सावरकर, बिल्कुल राइट आंसर आपका हो जाएगा। इसके बाद यहाँ पर आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन आपसे अगला पूछा गया है, वर्ष 1905 में बंगाल के विभाजन के दौरान भारत के वायसराय कौन थे? जब बंगाल का विभाजन हुआ उस समय भारत के वायसराय पूछा गया है, तो देखिए आपका जवाब हो जाएगा लॉर्ड कर्जन। कौन है दोस्तों? लॉर्ड कर्जन। इसका जो ऑप्शन है यहाँ पर नंबर है राइट हो जाएगा। याद होगा कि बंगाल का विभाजन कर दिया गया था और 16 अक्टूबर को बंगाल विभाजन प्रभावी हो गया था। कब? तो आपके 16 अक्टूबर को बंगाल जो विभाजन हुआ था वो पूरी रूप से प्रभावी हो गया था और उसी दिन को राष्ट्रीय शोक दिवस के रूप में मनाया गया था। कब? सोलह अक्टूबर को ही राष्ट्रीय शोक के रूप में मनाया गया था। आगे बढ़िए, क्वेश्चन आपसे अगला पूछा गया है, निम्नलिखित में से किस क्रांतिकारी द्वारा the philosophy of the Bombay नामक प्रसिद्ध लेख लिखा गया है? The philosophy of the Bombay नाम प्रसिद्ध लेख लिखा गया है आठ नंबर में। तो आठ का अगर बात करें तो देखिए जो भगवती चरण बोहरा हैं, कौन है? भगवती चरण बोहरा यहाँ पर एक क्रांतिकारी रहे हैं। याद रखिए जो भगवती चरण बोहरा हैं ये क्रांतिकारी रहे, स्वतंत्र भारत में एक महान क्रांतिकारी रहे थे। तो इसका जो आंसर है आपका सी नंबर है राइट हो जाएगा। और ये हिंदुस्तान प्रजातांत्रिक सोशलिस्ट पार्टी के सदस्य भी रह चुके हैं, तो यहाँ पर आंसर आपका बी हो जाएगा। आगे बढ़िए, क्वेश्चन आपसे अगला पूछा गया है, निम्नलिखित में से किस ब्रिटिश मिशन योजना ने पाकिस्तान की मांग को अमान्य कर दिया था? चलिए, किस ब्रिटिश मिशन योजना ने पाकिस्तान की मांग को अमान्य कर दिया था? यहाँ पर देखिए ऑप्शन क्या हो जाएगा, तो ये है आपका कौन सा है, चलिए ऑप्शन देना है आपका सही जवाब इनमें से क्या हो जाएगा। देखो यहाँ पर अमान्य कर दिया है, है ना, अमान्य लिखा है ना कि मान्य दिया है। तो यहाँ पर अमान्य जो किया था वो आपकी कैबिनेट मिशन ने किया था। इसका जो ऑप्शन है यहाँ पर सी नंबर है, कैबिनेट मिशन जब आया था तो उसने पाकिस्तान संबंधी मांग को अमान्य कर दिया था, याद रखिएगा, अस्वीकार कर दिया था, है ना। तो यहाँ पर जो आंसर है वो आपका सी नंबर इसका राइट हो जाएगा। और पाकिस्तान को प्राप्त करने के लिए 16 अगस्त 1946 को प्रत्यक्ष कार्यवाही दिवस के रूप में भी मनाया गया था। याद होगा कि पाकिस्तान को प्राप्त करने के लिए 16 अगस्त 1946 को प्रत्यक्ष कार्यवाही दिवस भी मनाया गया था। तो यहां पर जो आंसर आपका सी नंबर हो जाएगा। लेकिन अगर आपसे क्वेश्चन पूछे कि भारत और पाकिस्तान को यहां पर अलग जो किया गया था वो कौन सी योजना के तहत, तो देखो 3 जून को एक प्लान आया था माउंटबेटन योजना। तो माउंटबेटन योजना के तहत ही कह सकते हैं कि जो आपका पाकिस्तान है और भारत यहाँ पर बहुमती साबित हुई थी, मतलब बहुमति मिली थी। और रेड क्लिफ ने तय किया था कि हिंदू जो हिंदू है वो बहुमत वाला इलाका भारत होगा और मुस्लिम वाला इलाका क्या होगा, पाकिस्तान होगा। समझ गए होंगे। तो चलिए आगे बढ़िए, क्वेश्चन दिया गया है, कह रहा है किसने घोषणा की थी कि 30 जून 1948 तक ब्रिटिश द्वारा भारत को स्वतंत्रता प्रदान कर दी जाएगी। तो देखिए भाई यहाँ पर जो आपके थे ऑप्शन डी क्लीमेंट एटली, क्या है भाई, याद रखिएगा कि आपके 20 फरवरी उन्नीस की घोषणा की गई थी कि ब्रिटिश प्रधानमंत्री जो थी आ, कौन थे, ब्रिटिश प्रधानमंत्री थे क्लीमेंट एटली। इन्होंने कहा था कि जून 1948 तक सभी शक्तियों का स्थानांतरण करके भारत छोड़ने की बात कही थी। तो ऑप्शन क्या हो जाएगा आपका, डी नंबर राइट हो जाएगा। चलिए आगे बढ़िए, क्वेश्चन आपसे अगला पूछा गया है कि कौन सा भारत का सबसे पुराना तेल पेट्रोलियम उत्पादक राज्य है।
चलिए देखिए यहाँ पर असम जो आपका डिगबोई आपने नाम सुना हो कई बार, है ना, ये सबसे पुराना स्तर में आता है, जो कि ऑप्शन क्या बनेगा, यहाँ पर सी नंबर होगा। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन आपसे अगला पूछा गया है, भूजल रिसाव के द्वारा रिचार्ज हो जाता है, कुछ स्थानों पर भूजल भौमजल स्तर के नीचे कठोर चट्टानी की परतों के बीच होता है, इस चट्टान को कहते क्या है? चलिए बारह का ऑप्शन देना है, इन्हें क्या कहा जाता है? मतलब कह रहा है कि भूजल रिसाव के द्वारा मतलब रिचार्ज होता है, रिचार्ज ये शब्द सही नहीं है, रिचार्ज कहीं कहीं ना कहीं ये नहीं कहेंगे, है ना, रिसाव कह सकते हैं, रिसाव यहाँ पर होगा, रिसाव हो जाता है। कुछ स्थानों पर भूजल भौमजल स्तर के नीचे कठोर चट्टानों की परतों के बीच आता है और ऐसी जो चट्टानें होते हैं उन्हें बोलते हैं एक्वीफर। क्या है? एक्वीफर अर्थात जनभृत। आपने एक चप्पल देखा होगा एक्वालाइट, एक्वालाइट मतलब होता है पानी से ही मतलब होता है, एक्वा जो होता है पानी का ही आ, कह सकते हैं इंग्लिश में आपका पर्यायवाची कह सकते हैं। तो एक्वा मतलब ऐसे याद रखिएगा, तुक्का अगर मानना चाहो तो मार सकते थे एक्वा, है ना, तो आपका आंसर क्या होगा, ए नंबर है राइट हो जाएगा। आगे बढ़ते क्वेश्चन दिया गया है, निम्नलिखित दक्षिणी अमेरिकी राष्ट्रों में से किसमें दक्षिणी अमेरिकी क्षेत्र का सबसे बड़ा वन क्षेत्र है? मतलब आपसे पूछा है जो दक्षिणी अमेरिकी राष्ट्र है, है ना, देश है, वहां पर सबसे बड़ा जो वन क्षेत्र है वो आपका है किसका? तो ये देखिए ब्राजील को, क्योंकि यहाँ पर वनों का देश किसे कहते हैं, ब्राजील को कहते हैं, हमने आपको पढ़ाया भी था, वनों का देश के नाम से किसे, ब्राजील को जाना भी जाता है। यहाँ पर जो आंसर है आपका बी नंबर है राइट हो जाएगा, ठीक है ना। आगे बढ़िए, क्वेश्चन आपसे दिया गया है, निम्नलिखित में से प्रायद्वीपीय भारत की सबसे बड़ी नदी आपकी कौन सी है? देखो आपसे पूछा गया प्रायद्वीपीय भारत पूछा गया है, प्रायद्वीपीय अगर बोला जाता है तो आपको बताना है गोदावरी। क्या है? गोदावरी, जिसे वृद्ध गंगा या दक्षिण गंगा कहा जाता है। क्या? इसे वृद्ध गंगा या दक्षिण गंगा कहा जाता है। लेकिन कावेरी को हम लोग कहते हैं क्या? तो दक्षिण की गंगा। क्या? इसे दक्षिण की गंगा कहा जाता है, याद रखिए। तो इसका ऑप्शन है बी नंबर बनेगा। आगे बढ़िए, क्वेश्चन आपसे दिया गया है, निम्नलिखित में से कौन सी नदी यमुना नदी की सहायक नदी नहीं है? यमुना नदी की सहायक नदी नहीं है, यहां पर जवाब देना है। पिछली बार देखा जाए तो सबसे ज्यादा जो क्वेश्चन आपके बने थे दोस्तों, याद रखिएगा, सबसे ज्यादा जो क्वेश्चन आए थे आपके ज्योग्राफी से ही आए थे, याद रखिएगा ज्योग्राफी से आए थे। मात्र दो क्वेश्चन आपके आए थे वो आपके वर्ल्ड ज्योग्राफी से आए थे। तो आपके भारत से जो आपके आए थे वो आपके छह छह क्वेश्चन आपके पूछे गए थे, है ना। तो यहाँ पर देख सकते हैं पंद्रह का जो ऑप्शन आ रहा है लगभग, यहाँ पर आपका जो आप देखिए केन भी आपकी जुड़ी है इसी से, यहाँ पर आपका बेतवा भी जुड़ा है, यहाँ पर आपका दिया चंबल भी जुड़ा है, लेकिन यहाँ पर जो कल्याणी नदी है तो कल्याणी नदी नहीं है, याद रखिएगा, है ना। चलिए सर, ऐसे क्वेश्चन नहीं आते हैं तो आप ऐसे क्वेश्चन मत पढ़िए, क्यों भाई? ऐसे क्वेश्चन नहीं आते हैं तो आप मत पढ़िएगा, पिछली बार का पेपर उठाकर देखिए और इसके बाद मिलान करिएगा, ठीक है ना। क्लियर है भाई? कॉपी पेस्ट मत करिए, नहीं ब्लॉक भी कर दिया जाएगा। सिंपल सी बात है कि पिछली बार का पेपर उठाइए, पेपर उठा के बाद मिलान करिए, ठीक है ना। मिलान करने के बाद कॉपी पेस्ट कर सकते हैं, और नहीं तो फिर ब्लॉक मार देंगे तो फिर कहोगे सर हमको ब्लॉक कर दिए हैं, ठीक है ना। नहीं पढ़ना है तो ना पढ़िएगा, ठीक है ना, लेकिन नौटंकी करोगे तो ब्लॉक कर देंगे, याद रखिएगा, ठीक है ना। चलिए यहां पर देखिए अगला क्वेश्चन आपसे दिया गया है, योग क्षेम वहायम किसका आदर्श वाक्य है? चलिए यहां पर जवाब देना है आपका राइट आंसर में से क्या हो जाएगा। चलिए इनको जरूरत है ब्लॉक करने की, है ना। चलिए खुश, चलिए भाई, तो देखिए आपका दिया है योग क्षेम वहायम किसका आदर्श वाक्य होता है। तो चलिए 16 का ऑप्शन देना है, 16 का सही जवाब इनमें से क्या हो जाएगा। तो देखिए यहाँ पर आंसर क्या होता है, बी नंबर है, यहाँ पर होता है L I C of India, Bharatiya Jeevan Bima Nigam. यहाँ पर जो आंसर है यहाँ पर बी नंबर है राइट हो जाएगा। देखो हमें कॉपी पेस्ट से कोई परेशानी नहीं होती है, चाहे आप सारा कॉपी पेस्ट करते रहिए, दिक्कत होती है आप लोगों को होती है जो लोग कमेंट लाइव में कमेंट दिया करते हैं तो उनका पता ही नहीं चलता कि हमने कमेंट किया किसका कमेंट आया, क्योंकि जो कॉपी पेस्ट करता है ना आंखें मूंद की झोंके रहता है झोंके रहता है, दूसरे पता ही नहीं चलता उसका कमेंट क्या आया, इसलिए हमें दिक्कत, हमें कोई दिक्कत नहीं है, आप लोगों को दिक्कत होती है, इसलिए इनको हम मना करते हैं कि कॉपी पेस्ट मत करिएगा, ठीक है ना। चलिए, लेकिन कुछ लोगों को समझ ही नहीं आता है तो हम क्या करें। चलिए यहाँ पर देखो अगला क्वेश्चन दिया है कि किसी देश के आंतरिक, किसी देश के आंतरिक प्रदेश के भीतर उत्पादित सभी तैयार माल और सेवाओं के एक वर्ष में मापे गए बाजार भाव को क्या कहा जाता है। सत्रह का ऑप्शन क्या बनेगा, तो देखो यहाँ पर होता है इसे सकल घरेलू उत्पाद कहते हैं अर्थात जीडीपी कहते हैं। इसका मतलब ये कह रहा था कि कोई भी आपका देश है उस देश में एक वर्ष के भीतर, एक वर्ष के भीतर उत्पादित सभी तैयार माल और सेवाओं से एक वर्ष में जो इनकम हुई है उसे हम लोग जीडीपी कहते हैं या बाजारों पर सकल घरेलू उत्पाद कहते हैं। ऑप्शन इस प्रकार से ए नंबर राइट हो जाएगा। आगे बढ़िए, क्वेश्चन दिया गया है कि कौन सा क्षेत्र भारतीय अर्थव्यवस्था का आधार है, कौन सा क्षेत्र भारतीय अर्थव्यवस्था का आधार होता है। तो देखिए ऑप्शन क्या हो जाएगा, यहाँ पर जवाब देना है तो आपका कृषि हो जाएगा। हमने आपको बताया है कि कृषि को प्राथमिकता क्यों दी जाती है, क्योंकि जब जब देश में क्या हुआ है, दिक्कतें आई हैं, समस्या आई हैं, तब आपकी कृषि पर ही फोकस किया गया है। ये आपका प्रमाण है, जब आपका तिरसठ में समस्या आई थी चीन वाली, है ना, तब भी समस्या आपकी आई तो कृषि पर फोकस किया गया। उन्नीस सौ इकहत्तर में जब दिक्कत हुई तो कृषि पर फोकस किया गया। मतलब जब जब समस्या आती है तो कृषि आपको आगे ले जाती है, याद रखिएगा, है ना। तो यहाँ पर आंसर क्या हो जाएगा, ए नंबर इसका राइट हो जाएगा। अब आपको तिरसठ लगा होगा, चाइना चाइना बासठ में है, लेकिन आपको मालूम है तिरसठ चौंसठ पैंसठ में कहीं ना कहीं आपका बीच में पंचवर्षीय योजना डिले हो गई थी किसी कारण से, है ना, जानते हैं कारण, तो इस कारण से। तो यहाँ पर आंसर क्या हो जाएगा, ए नंबर कृषि हो जाएगा। आगे बढ़िए, क्वेश्चन दिया गया है सिल्क रूट के बारे में निम्नलिखित में से कौन से कथन सत्य दिए गए हैं। सिल्क रूट दिया गया है, अब आप ही बताइए सिल्क रूट आपका है क्या। देखिए यहाँ पर इस प्रकार के आपके ऑप्शन यहाँ पर दिए गए हैं। अब इन ऑप्शन के अनुसार यहाँ पर देखिए क्या पहला पॉइंट कह रहा है, कह रहा है सिल्क रूट का उपयोग केवल रेशम के व्यापार के लिए किया जाता है। मार्ग सांस्कृतिक संचरण के लिए बढ़िया चैनल के रूप में भी कार्य करता है। फिर इसके बाद यह सिल्क रूट पूर्वी, पश्चिमी, उत्तरी और दक्षिणी सिल्क रूट में बांट जाता, बांटा जाता है। दक्षिणी सिल्क रूट पर खोतान एक सबसे महत्वपूर्ण स्थान है। मतलब ये सिल्क के बारे में जितने भी पॉइंट सही दिए हैं, मतलब इसका ऑप्शन डी हो जाएगा, इनमें से सभी पॉइंट आपके सही दिए गए थे, है ना। अब कुछ क्वेश्चन सरल है तो कुछ क्वेश्चन कठिन भी है, है ना। चार क्वेश्चन को देख के कोई ये नहीं कह सकता है कि नहीं सरल है, लेकिन जिसको सरल लगता है तो वो कम से कम हमारे क्लास में पचासी में अगर पैंसठ क्वेश्चन सॉल्व कराते हैं तो साठ नंबर ला के दिखाइए, तो हम आपको जाने कितने बड़े हीरो हैं। क्यों भाई, अगर किसी को सरल लगता है तो इतने क्वेश्चन में पैंसठ में साठ नंबर ला के दिखा दीजिए तो हम बताएंगे, ठीक है। चलिए, कह रहे प्रदत्त समयावधि में वस्तुओं के निर्यात के मूल्य और आयात के मूल्य के मध्य अंतर को कहते क्या हैं।
चलिए बताइएगा, प्रदत्त समयावधि में वस्तुओं के निर्यात के मूल्य और आयात के मूल्य के मध्य अंतर को कहा जाता है बीस नंबर में। तो देखो इसे कहा जाता है व्यापार संतुलन। दोस्तों याद रखिए जो बीस का ऑप्शन है इसे हम लोग व्यापार शेष कहते हैं। एक लैंग्वेज होती है व्यापार शेष, तो व्यापार शेष भी आप लोग कह सकते हैं या इसी को हम लोग व्यापार संतुलन भी कहा जाता है। चलिए आगे बढ़ते क्वेश्चन आपसे दिया गया है कि भारतीय संविधान के आर्टिकल 326 के अनुसार हर राज्य की विधानसभा और विधान परिषद के चुनाव वयस्क मताधिकार के आधार पर होंगे। वयस्क मताधिकार से तात्पर्य है कि प्रत्येक भारतीय नागरिक की उम्र जो चुनाव में भाग लेने के लिए होती है वो कितनी होनी चाहिए। तो यहाँ पर देखिए ऑप्शन क्या हो जाएगा, यहाँ पर आंसर आपका हो जाएगा ए नंबर इसका राइट हो जाएगा। ठीक है, यहाँ पर आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन दिया गया है निम्नलिखित में से कौन सा कथन गलत दिया गया है, कौन सा कथन गलत दिया गया है। तो भैया बाईस में पहला पॉइंट दिया गया है कि राज्यपाल राज्य की विधान परिषद का स्थगन कर सकता है, बिल्कुल सही बात आपका है। कह रहे राज्यपाल राज्य की विधानसभा का स्थगन कर सकता है, दोनों में क्या अंतर है भाई? विधान परिषद, अच्छा ठीक है। अगला है राज्यपाल राज्य की विधान परिषद को भंग कर सकता है, यहाँ पर यह दिया गया है। तो देखो भाई यहाँ पर अगर हम आपसे बात करें तो आपका आंसर क्या सी नंबर होगा क्या? नहीं, ऑप्शन देखिए सी वाला आपका गलत दिया गया है। क्यों? क्योंकि विधान परिषद को भंग नहीं किया जा सकता है, परंतु उसके एक तिहाई सदस्य प्रत्येक दूसरे वर्ष में सेवानिवृत्त हो जाते हैं। इस कारण से सी वाला जो ऑप्शन आपका है यह आपका गलत दिया गया है। यहाँ पर आगे बढ़ते क्वेश्चन दिया गया है, कह रहे हैं भारतीय संविधान का अनुच्छेद 22 निम्नलिखित में से किससे संबंधित है? अनुच्छेद 22 का जो संबंध है यहाँ पर जवाब देना है, क्या राइट आंसर हो जाएगा। चलिए यहाँ पर तेईस नंबर में, तो तेईस का ऑप्शन क्या हो सकता है? कह रहा है धर्म, जाति, लिंग या जन्म, तो ये तो आपका है नहीं है। यहाँ पर देखो दिया गया सी नंबर है, कुछ मामलों में गिरफ्तारी और हिरासत के खिलाफ। आगे बढ़िए, क्वेश्चन दिया गया है कि 1975 में आपातकाल के समय भारत के राष्ट्रपति कौन थे? दोस्तों यहाँ पर जवाब देना है कि 1975 में आपातकाल के समय भारत के राष्ट्रपति कौन थे। चलिए ऑप्शन बनेगा क्या, ये फखरुद्दीन अली अहमद थे। दोस्तों याद रखिए फखरुद्दीन अली अहमद, यहाँ पर फखरुद्दीन थे आपके कौन थे? यही थे फखरुद्दीन अली अहमद। इसका जो आंसर है राइट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन आपसे यहाँ पर दिया गया है कि इनमें से कौन सा कथन सही दिया गया है, कौन सा कथन सही दिया है। चारों ऑप्शन आपके सामने यहाँ पर दिए गए हैं। थोड़ी वीडियो की क्वालिटी जरूर बढ़ा लीजिएगा जब क्वेश्चन बड़ा हो जाता है तब। देखिए भाई यहाँ पर दिया गया है कि उन्नीस सौ पचहत्तर में आपातकाल के समय गुलजारी लाल नंदा भारत के प्रधानमंत्री थे। ये आपसे देखो दिया है, सही कथन आपसे पूछा पूछना है तो भैया ये क्या आपका सही है क्या? नहीं सही है। फिर दिया गया है आपका 1975 में आपातकाल समय इंदिरा गांधी भारत के प्रधानमंत्री थे। यहाँ पर देख सकते हैं जो आपका सही जवाब है वो आपका कौन सा होगा, यहाँ पर बी वाला जो ऑप्शन है यहाँ पर राइट हो जाएगा, बी नंबर है राइट हो जाएगा। क्या है, कह रहे मोनोमर मोनोमर कैप्रोलेटेक्सम का किस बहुलक को प्राप्त करने के लिए बहुलीकरण किया जाता है। चलिए यहाँ पर जवाब देना है। कह रहा आपसे मोनोमर कैप्रोलैक्टम का किस बहुलक को प्राप्त करने के लिए बहुलीकरण किया जाता है? चलिए 26 नंबर में, तो 26 का ऑप्शन क्या होगा? ये नायलॉन जो 6 आपका है ऑप्शन बनेगा, यहाँ पर बी नंबर इसका राइट हो जाएगा। अगला है कि शक्ति की भौतिक मात्रा की बीमा क्या होती है? शक्ति की भौतिक मात्रा की बीमा क्या होती है? चलिए यहाँ पर जवाब देना है 27 नंबर का ऑप्शन क्या हो जाएगा। देखिए 27 की अगर बात करें तो ऑप्शन क्या होगा? बी नंबर है एम एल जो आपका एम इनवर्स एल की घाते दो और टी घाते माइनस तीन। यहाँ पर जो आंसर है वो आपका इसका क्या बनेगा? 27 में बी नंबर है राइट हो जाएगा। यहीं पर देखो एक होता है बल की बीमा पूछी जाती है, हम आपको दो तीन बीमा बता देते हैं जिनको रट लीजिएगा। जैसे एक होता है बल की बीमा, बल की बीमा जो आपकी होती है वो क्या होती है? बल की जो बीमा होती है वो होती है एम एल टी के घाते माइनस दो, है ना, एम एल टी के घाते माइनस दो, यह हमेशा आपसे पूछी जाती है। अगर यहाँ पर बोले कार्य की बीमा क्या होती है, तो भैया कार्य की जो बीमा होती है वो होती है M L square, M L square T के घाते माइनस दो। तो ये दो बीमाएं बहुत ज़्यादा पूछी जाती हैं, याद रखिएगा। चलिए अगला क्वेश्चन है कि C A S O four into two H two O का रासायनिक सूत्र इनमें से क्या है? C A S O four into two H two को रासायनिक सूत्र पूछा गया अट्ठाईस नंबर में। चलिए भाई जवाब दीजिए। चलिए तो देखिए 28 को ऑप्शन बनेगा बी नंबर, याद रखिए जिप्सम का होता है। किसका होता है? जिप्सम का होता है। और आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन दिया गया है कि नियान लैंप का आविष्कार द्वारा किया जाता है। नियान लैंप का आविष्कार द्वारा किया जाता है। यहाँ पर देखिए आपका जवाब इनमें से क्या हो जाएगा, तो उनतीस का ऑप्शन बनेगा ए नंबर है। ये आपका दिया गया है जॉर्ज, जॉर्जिस क्लाउड। क्या है? जॉर्जिस क्लाउड। मतलब ये कह रहा है, पूछना चाहिए किसके द्वारा किया गया था। अच्छा वही पूछा गया है कि नियान लैंप का आविष्कार किसके द्वारा किया गया था? किया गया था तो जॉर्जिस क्लाउड के द्वारा किया गया था। तो इसका जो ऑप्शन हो जाएगा ए नंबर आपका राइट हो जाएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन दिया गया है कि निम्नलिखित में से कौन सा अंग अप्रयुक्त या क्षतिग्रस्त बिंबाणु को हटाने में अक्षम होता है या सक्षम होता है? तो चलिए बताइएगा निम्नलिखित में से कौन सा अंग अप्रयुक्त या क्षतिग्रस्त बिंबाणु को हटाने में सक्षम है? तीस नंबर का ऑप्शन है सी नंबर, जो तिल्ली होता है, तिल्ली अर्थात जिसे हम लोग प्लीहा कहते हैं, तिल्ली को ही हम लोग क्या बोलते हैं? प्लीहा बोलते हैं, याद रखिए। तो यहाँ पर जो आंसर बनेगा वो आपका सी नंबर है राइट हो जाएगा। मतलब शरीर का एक अंग है जो सभी रीढ़धारी प्राणियों में पाया जाता है। ये जो प्लीहा होता है, है ना, यह तिल्ली होती है, ये शरीर का अंग है जो सभी रीढ़धारी प्राणियों में पाया जाता है। और ये पुरानी लाल रक्त जो कोशिकाएं होती हैं उनको क्या कर देता है भैया? उनको नष्ट कर देता है, है ना। तो यहाँ पर जो आंसर है यहाँ पर आपका हो जाएगा सी नंबर। इसका मतलब ये कह रहा था बिंबाणु मतलब होता है जो रक्त होता है, पुरानी जो रक्त कोशिकाएं होती हैं, इसका मतलब ये कह रहा था। अगला क्वेश्चन दिया गया है कि वास्को डी गामा भारत के समुद्री मार्ग की खोज की थी। तो वास्को डी गामा भारत के समुद्री मार्ग की खोज किया, कब किया था? इकतीस नंबर में।
चलिए इकतीस को ऑप्शन देखिए, आपका जवाब यहाँ पर हो जाएगा सी नंबर है चौदह सौ अट्ठानवे, चौदह सौ अट्ठानवे में। और ये कोझिकोड जो कि आपके कालीकट में ये पहुंचा था और जमोरिन ने जम के स्वागत किया था। अगला क्वेश्चन दिया गया है कि अमीर खुसरो द्वारा रचित कविता छाप तिलक सब छीनी किस भाषा में है? अमीर खुसरो द्वारा रचित कविता छाप तिलक सब छीनी किस भाषा में है? बत्तीस नंबर में। तो बत्तीस का ऑप्शन ये आपके ब्रज भाषा में है। किसमें है? आपके ब्रज भाषा में है। यहाँ पर जो आंसर है यहाँ पर सी नंबर है राइट हो जाएगा। क्लियर है। और यहाँ पर हमने बताया था कि इन्हें भारत का तूतीय हिंद भी कहा जाता है, अर्थात भारत का तोता कहा जाता है। यहाँ पर आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन दिया गया है कि विश्व स्वास्थ्य दिवस किस दिन मनाया जाता है? तो सासे स्वास्थ्य और सासे सात, वो भी क्या? अप्रैल। तो ऑप्शन क्या बनेगा? यहाँ पर बन जाएगा बी नंबर राइट हो जाएगा। क्लियर है। अगर पूछे कि एक अगस्त को क्या मनाते हैं, तो एक अगस्त को मनाया जाता है राष्ट्रीय पर्वतीय वृक्षारोहण दिवस। क्या? राष्ट्रीय, राष्ट्रीय पर्वतारोहण दिवस। ठीक है, क्लियर है। इक्कीस सितंबर को मनाते हैं अल्जाइमर दिवस, है ना। और यहाँ पर देख सकते हैं जो बचा हुआ है सत्रह जनवरी, तो सत्रह जनवरी को क्या मनाते हैं भाई? सत्रह से ग्यारह जनवरी से देखा जाए तो एक सड़क सुरक्षा सप्ताह मनाते हैं। ठीक है, चलिए आगे बढ़िए। क्वेश्चन दिया है ब्यूनस आयर्स किस देश की राजधानी है? ब्यूनस आयर्स किस देश की राजधानी है? यहाँ पर आंसर बताइए चौंतीस नंबर में। तो चौंतीस को ऑप्शन देखिए आपको कई बार पढ़ाया गया है, अर्जेंटीना। क्या हो जाएगा? ब्यूनस आयर्स जो कि अर्जेंटीना की क्या है? राजधानी, राजधानी है। और ये दक्षिण अमेरिका क्या है? देश है, याद रखिएगा। आगे बढ़िए, क्वेश्चन दिया गया है कि राष्ट्रीय उद्यान में सबसे अधिक एक सींग वाले गैंडे पाए जाते हैं। तो ये बताइएगा कि एक सींग वाले जो गैंडे हैं वो आपके कहां पर पाए जाते हैं? पैंतीस नंबर में। तो देखिए आपका जो काजीरंगा असम में है, काजीरंगा असम में एक सींग वाले जो गैंडे हैं वो आपके पाए जाते हैं। और उन्नीस सौ चौहत्तर में राष्ट्रीय उद्यान का दर्जा इसे दिया गया था। अगला क्वेश्चन बताइएगा, इम्फाल किस भारतीय राज्य की राजधानी है? इम्फाल किस भारतीय राज्य की राजधानी है? यहाँ पर जवाब दीजिए, आपका सही जवाब क्या हो जाएगा छत्तीस नंबर में। तो देखिए मणिपुर बिल्कुल आपका जवाब हो जाएगा, मणिपुर हो जाएगा, जो कि एक पूर्वोत्तर भारत आपका राज्य है। इसकी राजधानी क्या है? आपकी इम्फाल है, याद रखिएगा। इस राज्य का गठन पूछ ले तो गठन याद रखिएगा, इसका गठन हुआ था उन्नीस सौ बहत्तर में। इस राज्य का जो गठन हुआ था उन्नीस सौ बहत्तर में हुआ था। यहाँ एक जनजाति भी पाई जाती है, नागा और कुकी जनजाति, यहाँ पर निवास करते हैं। यहाँ के पर्वतीय क्षेत्रों में निवास करते हैं। कहाँ के? मणिपुर के पर्वतीय क्षेत्रों में निवास करते हैं। कौन? तो आपके नागा और कुकी जनजाति यहाँ पर निवास करती है। यहाँ पर आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन दिया है कि हार्नबिल, जो हार्नबिल महोत्सव है यह किस राज्य में मनाया जाता है? हार्नबिल महोत्सव किस राज्य में मनाया जाता है? दोस्तों याद रखिए नागालैंड, इसका जो ऑप्शन है ए नंबर आपका राइट हो जाएगा। और याद रखिए एक पॉइंट और भी हमने आपको बताया था, क्या बताया था कि त्योहारों का त्योहार किसे कहते हैं? तो याद रखिएगा कि त्योहारों का त्योहार, त्योहारों का त्यौहार किसे कहते हैं? तो हार्नबिल महोत्सव को ही कहा जाता है, जो कि एक से दस दिसंबर को मनाया जाता है। आगे बढ़िए, क्वेश्चन दिया गया है कि महाराष्ट्र के पोला त्यौहार में किस जानवर की पूजा की जाती है? तो देखिए, महाराष्ट्र में एक त्यौहार होता है पोला त्यौहार, और इसमें एक जानवर होता है जिसकी पूजा की जाती है। तो ये है आपका यहाँ पर वृषभ। क्या है भाई? वृषभ जो आपका है, जिसे बुल कहते हैं, तो इसकी पूजा की जाती है, याद रखिएगा। ऑप्शन क्या हो जाएगा आपका? बी नंबर है राइट हो जाएगा। और ये पोला त्यौहार देखा जाए तो आपकी जैसे महाराष्ट्र है, छत्तीसगढ़ है, मध्य प्रदेश है और तेलंगाना के उत्तरी हिस्सों में भी अमावस्या के रूप में किसानों द्वारा मनाया जाता है। आगे बढ़िए, क्वेश्चन दिया गया है निम्नलिखित में से नृत्य का कौन सा प्रकार असम से संबंधित है, और असम में बताना है कि कौन सा त्यौहार असम से संबंधित है। चलिए, तो देखो भाई, यहाँ पर जो आपका आंसर है वो आपका सी हो जाएगा बिहू, है ना। बिहू असम के तीन अलग अलग सांस्कृतिक उत्सव में आपका समूह को दर्शाया जाता है, जो कि यहाँ पर दुनिया भर में देखा जाए तो आगामी जो प्रवासी होते हैं वो प्रवासी लोग भी इसका धूमधाम से मनाते हैं। ऑप्शन इसका सी नंबर है राइट हो जाएगा। और इसके बाद आगे बढ़ते हैं कि कश्मीर दी वाजपेयी ईयर्स नामक किताब किसके द्वारा लिखी गई है? कश्मीर दी वाजपेयी ईयर्स नामक किताब किसके द्वारा लिखी गई है, अर्थात इसके लेखक पूछा गया है। तो यह इसका आंसर हो जाएगा क्या? ए एस दुलत। क्या नाम है? ए एस दुलत। ये आपके जो हैं इंटेलिजेंस ब्यूरो के पूर्व विशेषक निदेशक आपके रह चुके हैं। तो इसका जो आंसर है यहाँ पर आपका सी नंबर है राइट हो जाएगा। आगे बढ़िए, क्वेश्चन आपसे अगला पूछा गया है, कह रहा है भारत की पहली महिला मुख्यमंत्री कौन थी? भारत की पहली महिला मुख्यमंत्री कौन थी इकतालीस नंबर में? तो इकतालीस का ऑप्शन क्या होगा? बी नंबर सुचेता कृपलानी। क्या? सुचेता कृपलानी जो ऑप्शन है यहाँ पर बी नंबर इसका राइट हो जाएगा, सुचेता कृपलानी हो जाएगा। क्लियर है? अगला बताइएगा कि स्वतंत्र भारत के प्रथम शिक्षा मंत्री कौन थे? स्वतंत्र भारत के प्रथम शिक्षा मंत्री पूछा गया है, तो यहाँ पर देखें जो आपके मौलाना अबुल कलाम आजाद थे। मौलाना अबुल कलाम आजाद याद रखिए, ये आपके भारत के पहले क्या थे? शिक्षा मंत्री रह चुके हैं, याद रखिएगा। और यहाँ पर आगे बढ़िए, क्वेश्चन दिया गया है। अच्छा, एक क्वेश्चन और होता है कि भारत का राष्ट्रीय शिक्षा दिवस, शिक्षक नहीं शिक्षा दिवस, अगर पूछ ले भारत का राष्ट्रीय शिक्षा दिवस जो मनाया जाता है 11 नवंबर को, तो 11 नवंबर को मनाया जाता है। ये इनके जन्मदिवस के उपलक्ष्य में ही मनाया जाता है। शिक्षा दिवस बोल रहे हैं, शिक्षक नहीं बोल रहे हैं, हमने पहले बोल दिया है, शिक्षा दिवस बोल रहे हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन दिया गया है कि विश्व के सबसे बड़ा, विश्व का सबसे बड़ा दूरदर्शी कहाँ पर स्थित है? चलिए बताइए कि विश्व का सबसे बड़ा दूरदर्शी कहाँ पर स्थित है? देखिए भाई तैतालीस की अगर बात करें तो ये जो आपका है कहाँ पर है? ऑप्शन ए हो जाएगा कैलिफोर्निया में है। कहाँ पर है? कैलिफोर्निया। इसका जो आंसर है आपका राइट आंसर ए नंबर है हो जाएगा, ऑप्शन के अनुसार ए नंबर बन जाएगा। आगे बढ़ते हुए क्वेश्चन आपसे दिया गया है, कह रहा है गालिब थे, जो आपके गालिब थे वो आपके क्या थे बताइएगा, गालिब जो थे वो आपके क्या थे? तो देखो हमने चवालीस की अगर बात करें तो ये कवि हैं, याद रखिएगा, ये आपके उर्दू शायर भी हैं, है ना, ये उर्दू शायर भी हैं, मिर्जा गालिब इसे कहते हैं। तो यहाँ पर देखिए ऑप्शन क्या होगा, ए नंबर इसका राइट हो जाएगा। क्लियर है। अगला बताइएगा कि भारत का राष्ट्रीय चावल अनुसंधान संस्थान कहाँ पर स्थित है? भारत का राष्ट्रीय चावल अनुसंधान संस्थान पूछा गया है तो आपका जवाब इनमें से क्या हो जाएगा? तो आपका जवाब हो जाएगा क्या? यहाँ पर कटक जो ऑप्शन है, यहाँ पर ए नंबर राइट हो जाएगा। राष्ट्रीय चावल अनुसंधान संस्थान आपके कटक हो जाएगा। लेकिन अगर आपसे ये पूछे कि आपका क्षेत्रीय अगर लगा देता है तो क्षेत्रीय अगर लगा देता है तो आपको वाराणसी बताना याद रखिए। राष्ट्रीय क्षेत्रीय चावल अनुसंधान तो वो आपका हो जाता है वाराणसी। दोस्तों, आगे बताइए, क्वेश्चन दिया गया है कि भारत के राष्ट्रगान के रचयिता कौन है? चलिए, भारत के राष्ट्रगान के रचयिता बताना है, यहाँ पर जवाब देना। तो देखिए यहाँ पर दिया भारत का राष्ट्रगान के रचयिता पूछा है छियालीस नंबर में, तो ऑप्शन ए हो जाएगा Rabindranath Tagore, option A number right हो जाएगा। अगला क्वेश्चन आपसे दिया गया है कि भारत और श्रीलंका के मध्य संयुक्त सैन्य अभ्यास कौन सा है? भारत और श्रीलंका के मध्य संयुक्त सैन्य अभ्यास पूछा है, तो देखिए मित्र शक्ति, क्या मित्र शक्ति जो ऑप्शन है यहाँ पर ए नंबर इसका राइट हो जाएगा। और इसके बाद आगे बढ़ते हैं कि शोभना चंद्र कुमार किससे संबंधित हैं? शोभना चंद्र कुमार किससे संबंधित है? यहाँ पर आंसर क्या हो जाएगा? तो चलिए नोट करिए, शोभना चंद्र कुमार इनका जो संबंध है वो किससे है? इनका संबंध याद रखिए भारतनाट्यम से दोस्तों, याद रखिए इनका जो संबंध है भारतनाट्यम से है। अब इसमें तुक्का भले ही लगा दो चल जाएगा, लेकिन दिल से पूछो कि क्या आपको 100% इस क्वेश्चन का जवाब सही मालूम है, तो कहोगे सर हमें नहीं मालूम था, लेकिन हमने थोड़ा ऑप्शन के अनुसार तुक्का मारा और सही जवाब इसमें यहाँ पर हो गया। तो ऐसे क्वेश्चन तुक्का मार के ही सही हो जाएंगे, ऐसे नहीं सही होते हैं, याद रखिएगा। यहाँ पर सी हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन दिया है, अच्छा आता है तो बहुत अच्छी बात है, आता है तो बहुत अच्छी बात है। चलिए कह रहा आपसे कि वैद्यनाथ मिश्र किस कवि का मूल नाम है? वैद्यनाथ मिश्र किस कवि का मूल नाम है? हमने आपको हिंदी की क्लास में बताया है। तो ये आपके नागार्जुन, याद रखिए कि जो वैद्यनाथ मिश्र नागार्जुन का मूल नाम है, ये हमने आपको हिंदी में पढ़ाया है। आगे बढ़िए, क्वेश्चन दिया गया है कि गुट निरपेक्ष आंदोलन का पहला शिखर सम्मेलन कब और कहां पर आयोजित किया गया था? चलिए, गुट निरपेक्ष आंदोलन का पहला शिखर सम्मेलन कब और कहां पर आयोजित किया गया था 50 नंबर में, तो ऑप्शन क्या बनेगा? तो यहाँ पर देखिए जो आपका आंसर है बेलग्रेड, बेलग्रेड जो कि आपके 1961 में ऑप्शन बनेगा, यहाँ पर सी नंबर है राइट हो जाएगा। क्लियर है। और इसके बाद आगे बढ़ते क्वेश्चन दिया गया है, यहाँ पर देखो हिंदी के क्वेश्चन है, और हिंदी में जो क्वेश्चन है वो आपके गद्यांश तो जरूर है, लेकिन इसमें जो क्वेश्चन मिलेंगे वो आपके क्या होंगे, ग्रामर पोर्शन के आपके होंगे, ठीक है ना। तो कुसुम शाम को मंदिर में दर्शन करते हुए घर गई, वह देर तक गीत गाती रही, उसे समय का पता न था। आधी रात बीत गई, उसने सितार बजाई, फिर भी उसका मन न लगा, उसने टहलना शुरू कर दिया। रात किसी तरह से कटी, सुबह उसकी आंखों में नींद से बेझिल हो गई। वह देर तक सोती रही। माँ ने आकर जगाया और कलेवा करने के लिए कहा। कलेवा मतलब होता है नाश्ता करना। जैसे तैसे वह उठी और कलेवा करने के लिए कहा। जैसे तैसे वह उठी, नहाई और साइकिल से कॉलेज के लिए चली। कॉलेज में उसकी सखी ने घी के पराठे खिलाए। कुसुम के संगीत प्रेम की कॉलेज में छात्र नहीं थी। परिवार में मामा, नाना, चाचा, भाई बहन भी प्रशंसा करते हैं। देखो ये गद्यांश था, पढ़ें तो आप पढ़ भी सकते हैं। तो देखो हम आपको बताते हैं, यहाँ पर दिया है कौन सा शब्द आपका स्त्रीलिंग है। इस क्वेश्चन में क्या था कि गद्यांश के क्वेश्चन हैं, लेकिन इसमें क्वेश्चन ग्रामर पोर्शन है, इसलिए हम आपको सॉल्व करा रहे हैं, ठीक है ना।
तो ये जो स्त्रीलिंग आपका इनमें क्या हो जाएगा? तो शाम है, रात शाम कैसी है, रात कैसी है, आंखें कैसी हैं, लेकिन कलेवा ये एक नाश्ता होता है, नाश्ता होता है, याद रखिए कलेवा अर्थात नाश्ता कर लो, नाश्ता तैयार है, यही बोलते हैं नाश्ता तैयार ही है, नहीं नाश्ता तैयार है, तो ये पुल्लिंग में आता है। अगला दिया गया है कुसुम शाम को घर गई, इस वाक्य में कौन सा काल है? बताइएगा कि कुसुम शाम को घर गई, इस वाक्य में काल पूछा गया है, तो काल इनमें से क्या हो जाएगा? तो ये सामान्य भूतकाल है। क्या है? सामान्य भूतकाल है। यहाँ पर आंसर आपका ये हो जाएगा, ये सामान्य भूतकाल है, याद रखिए सामान्य भूतकाल है, ठीक है ना। यहाँ पर आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन दिया गया है कि कारक चिन्ह के प्रयोग के बावजूद भी इनमें किस शब्द का बहुवचन नहीं बनता है? नहीं बनता है, यहाँ पर बताइएगा कि बहुवचन नहीं बनता है। तो देखो भैया यहाँ पर घी है, गीत है, घर है और सखी है, तो गीतें, गीत जैसे गीत हैं, है ना, अनेक गीत हो सकते हैं। तो बताइए क्या घी जो आपका है, घी है ना, यहाँ पर जो आपका दिया गया है घी जो दिया गया है, यही इसका आंसर है, राइट हो जाएगा। आपका नहीं बनता है तो देखो किसका, घी का नहीं बनता है, याद रखिए घी कारक चिन्ह के बावजूद भी ये बहुवचन नहीं बनता है, ये नंबर होगा। अगला इनमें से किस शब्द का लिंग नहीं बदलता है? तो आप ही बताइए किसका नहीं बदलता है, चाचा, छात्र, साइकिल और मामा। चलिए जवाब दीजिए इसका आंसर क्या हो जाएगा। तो देखो दिया गया है चाचा, चाचा का चाची हो जाएगा, छात्र का छात्राएं हो जाएगा, मामा का मामी हो जाएगा, लेकिन साइकिल तो साइकिलें हो सकता है, बहुवचन बन सकता है, लेकिन लिंग परिवर्तन थोड़ा होगा। चलिए अगला है, इनमें से कौन सा शब्द सदैव बहुवचन में ही प्रयुक्त होता है? इनमें से कौन सा शब्द है जो हमेशा बहुवचन में ही प्रयुक्त होता है दोस्तों, यहाँ पर सत्तर नंबर में। तो चलिए कह रहा आपसे दर्शन, तो हमने आपको बताया था दर्शन जो आपका है हमेशा बहुवचन में ही प्रयोग होते हैं, दर्शन हमेशा बहुवचन में ही प्रयोग होते हैं। अगला क्वेश्चन दिया गया है कि मनोहर का संधि विच्छेद बताना है, मनोहर का संधि विच्छेद इनमें से क्या हो जाएगा? तो देखो भाई मनोहर में होता क्या है, मनोहर में यहाँ पर ओ की मात्रा हटाएंगे, विसर्ग लगाएंगे, मना धन हर जो की विसर्ग संधि आपका आंसर है राइट हो जाएगा। क्लियर है? अगला बताइएगा, एक गद्यांश हमने छोड़ दिया है क्योंकि एक गद्यांश कोई ज्यादा मतलब का नहीं था, इसलिए एक गद्यांश छोड़ा है। अगला है कि कवि जयदेव का बसंत चित्रण सुंदर है पर मनोहर नहीं, क्योंकि। अच्छा ये गद्यांश से आपका है, कह रहा है निम्नलिखित में से कौन सा एक युग्म समुच्चारित नहीं है? निम्नलिखित में से कौन सा एक युग्म समुच्चारित मतलब सम उच्चारण, क्या बोलने में आपको जो सुनाई देंगे वो सम उच्चारण हो गए, तो यहाँ पर पूछा नहीं है, तो नहीं है की अगर बात करें तो कोष और कोष बोलने में एक जैसे लग रहे हैं, करोड़ और करोड़ आपका बोलने में एक जैसे लग रहे हैं, कर्म और क्रम में बिल्कुल एक जैसे लग रहे हैं, कर्ण और कान दोनों में देखो अलग अलग आवाज आ रही है, कर्ण अलग आवाज आ रही है, कान अलग अलग आवाज आ रही है, तो इसका मतलब ये सम उच्चारण नहीं दे रहे हैं। आगे बढ़िए, कह रहा है घुटने टेकना मुहावरे का अर्थ क्या होता है? घुटने टेकना मुहावरे का अर्थ क्या होता है दोस्तों? यहाँ पर जो आंसर है क्या हो जाएगा आपका डी हो जाएगा, अधीनता स्वीकार करना, डी नंबर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन दिया गया है कि वर्तनी की दृष्टि से शुद्ध शब्द आपको बताना है, 78 का ऑप्शन क्या हो जाएगा? तो यहाँ पर देखो आपका आंसर हो जाएगा रचयिता। लेकिन रचयिता किस प्रकार से लिखेंगे, रचयिता लिखेंगे किस प्रकार से, आपका जवाब क्या होगा भाई? बी नंबर। देखिए बी नंबर आपका बिल्कुल सही जवाब है, रचयिता इस प्रकार से लिखा जाएगा। यहाँ पर आगे बढ़िए, क्वेश्चन दिया गया है कि वाक्य खंड को पढ़कर उस खंड का चयन करें जो व्याकरण या ज्ञान के हिसाब से गलत दिया है, और नहीं है तो आपको डी नंबर लगाना है। तो गलत आपको पॉइंट याद रखना है। कह रहा है दुनिया में मनुष्य की आवश्यकताओं के लिए तो बहुत कुछ है परंतु उसके लोभ के लिए कदापि नहीं है। तो यहाँ पर जो गलती है वो आपकी है क्या भाई? लोभ के लिए कदापि नहीं की जगह अगर बोल दें लोभ के लिए कुछ नहीं है, क्या लोभ के लिए कुछ नहीं है, कुछ नहीं है, ये आपका हो जाता तो आपका सही होता, तो गड़बड़ी है आपके सी नंबर में। अगला लेखक और उसकी रचना का कौन सा जोड़ा गलत दिया गया है? तो कह रहा है स्कंदगुप्त, और स्कंदगुप्त किसका है? तो जयशंकर प्रसाद का है। पहला क्वेश्चन गलत हो गया। फिर दिया संस्कृत के चार अध्याय, ये रामधारी सिंह दिनकर के द्वारा है, और अगला भी यहाँ पर नहीं दिया है। अगला यहाँ पर देखो दिया गया कुछ क्वेश्चन दिया है, कंप्यूटर का पिता किसे कहा जाता है? दोस्तों बताइएगा, कंप्यूटर का जो पिता कहा जाता है चार्ल्स बेबेज को कहते हैं। भारत की सिलिकॉन वैली किसे कहा जाता है? तो भारत की सिलिकॉन वैली बेंगलुरु को कहते हैं। कंप्यूटर के विकास में सर्वाधिक योगदान जो आपका रहा था वो आपका वान न्यूम रहा था। कंप्यूटर में आईसी चिप जो बनी होती है वो सिलिकॉन की होती है। भारत का प्रथम कंप्यूटरीकृत डाक डाकघर जो आपका है वो कौन सा है? तो आपका नई दिल्ली है। अगला विश्व का प्रथम इलेक्ट्रॉनिक डिजिटल कंप्यूटर कौन सा था? तो आपका एनिक था। और अगला है कि कंप्यूटर प्रोग्राम में सूची को कहा जाता है तो उसे मेन्यू कहते हैं। कंप्यूटर की भाषा जावा का खोजकर्ता कौन है? तो आपका माइक्रोसॉफ्ट हो जाएगा। आईबीएम का पूरा नाम पूछे तो इंटरनेशनल बिजनेस मशीन होगा। सीपीयू का पूरा नाम पूछे तो सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट हो जाएगा। और अगला दिया गया है कि पर्वतों की रानी किसे कहा जाता है? पर्वतों की रानी किसे कहते हैं? मसूरी को कहते हैं। और ये क्वेश्चन अभी बीएड एग्जाम 2022 में क्वेश्चन पूछा गया था। तो यहाँ पर जो लास्ट के हम क्वेश्चन बताते हैं कहीं ना कहीं ये आपके पूछे गए हैं। तो पर्वतों की रानी मसूरी को कहते हैं, रैलियों को नगर नई दिल्ली को कहते हैं, भारत का प्रवेश द्वार मुंबई को कहते हैं, यहाँ पर मुंबई कर लीजिएगा। और पूर्व का वेनिस किसे कहते हैं? तो आपकी कोची को कहा जाता है। भारत का पिट्सबर्ग किसे कहते हैं? तो जमशेदपुर को कहा जाता है। भारत का मैनचेस्टर किसे कहते हैं? तो आपके अहमदाबाद को कहा जाता है। मसालों का बगीचा किसे कहते हैं? तो आपके केरल को कहा जाता है। अगला है गुलाबी नगर किसे कहते हैं? तो जयपुर को कहा जाता है। क्वीन ऑफ डेक्कन किसे कहते हैं? तो आपके पुणे को कहा जाता है। भारत का हॉलीवुड किसे कहते हैं? मुंबई को कहा जाता है। झीलों का नगर किसे कहते हैं? श्रीनगर को कहा जाता है। फलों का उद्यान, जो फलों को उद्यान का स्वर कहते हैं वो सिक्किम को कहते हैं। पहाड़ी की मल्लिका जो कहते हैं वो आपके नेतरहाट को कहते हैं। और भारत का डेट्राइट किसे कहते हैं? तो भारत का डेट्राइट पीतमपुर को कहा जाता है। पीतम यहाँ पर हो जाएगा। पूर्व का पेरिस किसे कहते हैं? तो आपके जयपुर को कहा जाता है। पूर्व का पेरिस यहाँ पर जयपुर। सॉल्ट सिटी के रूप में किसे जाना जाता है? तो आपके गुजरात को जानते हैं। सोया प्रदेश किसे कहते हैं? तो आपके मध्य प्रदेश को कहते हैं। मलय का देश किसे कहते हैं? तो भैया याद रखिए मलय का देश आपके कर्नाटक को कहते हैं। और दक्षिण भारत की गंगा जो कहते हैं वो किसे कहते हैं? तो आपको कावेरी को कहते हैं। तो इस प्रकार से यहाँ पर जो टेस्ट रहा है वो आपका कंप्लीट हो। को जय हिंद, वंदे मातरम। लाइक करें, शेयर करें। आज मिलते हैं पाँच बजे। कितने बजे? पाँच बजे मिलते हैं, ठीक है ना। चलिए।